HLD experiment YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आपके घर पे भी mogra ka podha लगा हुआ है और आपके mogra के पौधे में फूल नहीं आ रहे हैं तो इस video में जो तरीका मैं आपको बताऊंगा, अगर आप उसको अपने गमले में, अपने पौधे में अप्लाई करते हैं तो आपके mogra के पौधे में भी मेरी तरह खूब ढेर सारे फूल आना शुरू हो जाएंगे। लेकिन दोस्तों, video को आपको पूरा देखना है, ध्यान से समझना है, तभी आप अपने mogra के पौधे पर फूल ज़्यादा मात्रा में ले पाएंगे। तो जैसे कि आप देखेंगे दोस्तों, मेरा जो ये mogra ka podha है काफ़ी पुराना भी नहीं है। इसको मैंने nursery से लाकर लगाया था और इसके बाद मैंने इसमें कुछ ऐसी खाद दी थी जिसकी वजह से मेरे mogra के पौधे में ढेर सारे फूल आने शुरू हो गए हैं। इसके साथ ही यहाँ पर आप देखेंगे हमारी जो नई नई कलियां हैं वो भी आ रही हैं। तो जैसे कि हमारे ये वाले फूल सूख जाते हैं, इसके बाद ये नई कलियां खिलनी शुरू हो जाएंगी। और यहाँ पर आप नीचे भी देख सकते हैं काफ़ी मात्रा में और पतली पतली डंडियों पर इतने सारे गुच्छों में हमारे फूल आ रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ आपको अपने mogra के पौधे पे क्या क्या काम करना चाहिए। तो अगर आप nursery से mogra ka podha लेकर आते हैं तो आपको पता ही होगा, nursery से लाने के बाद कुछ दिन तक तो हमारे फूल काफ़ी मात्रा में खिल जाते हैं, लेकिन अगर आप इसमें खाद सही तरीके से नहीं दे पाते हैं तो आपका पौधा जो है सूखना शुरू हो जाता है और उसकी पत्तियाँ भी पीली पड़नी शुरू हो जाती हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पत्तियों का कलर भी काफ़ी ग्रीन है। तो इसमें दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ mogra के पौधे में हमें क्या क्या काम करना होता है। और दोस्तों, mogra के पौधे के लिए मिट्टी बनाते समय आप इस बात का हमेशा ध्यान रखें, इसकी मिट्टी आपको बिल्कुल पोरस बनानी है, यानी कि आप इसमें जैसे कि पानी डालें तो ड्रेनेज होल से आपका पानी बाहर निकल जाना चाहिए, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रुकना चाहिए। अगर आपके पौधे में पानी रुक जाता है तो आपके पौधे की जो जड़ें हैं वो सड़नी शुरू हो जाती हैं, जिसकी वजह से आपका पौधा मर जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने मिट्टी को काफ़ी अच्छी तरीके से बना रखा है। तो अगर आप इसमें कोकोपीट का इस्तेमाल करते हैं तो आपकी मिट्टी अच्छी तरीके से बन जाती है, लेकिन कोकोपीट काफ़ी महंगा मिलता है, इसीलिए इसका मैं आपको एक देसी तरीका बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर जो आपके घर में राइस हस्क या फिर धान की भूसी होती है, आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं मिट्टी बनाते समय। इससे आपकी मिट्टी अच्छी बन जाएगी और इसमें वाटरिंग भी नहीं रुकेगी और ड्रेनेज होल से जो हमारा पानी है वो भी अच्छी तरीके से निकल जाता है। तो जब भी मैं अपनी मिट्टी को तैयार करता हूँ तो मैं इसमें थोड़ी सी मतलब राइस हस्क मिला देता हूँ, जिसकी वजह से मेरी मिट्टी अच्छी तरीके से पोरस बन जाती है। अब दोस्तों, अगर आपके mogra के पौधे पे फूल नहीं आ रहे हैं तो इसका मैं आपको तरीका बताता हूँ कैसे आपको अपने mogra के पौधे पे फूल लेने हैं। तो इसके लिए जैसे कि आप देखेंगे हमारी जो एक ब्रांच जा रही है, अगर आपके mogra के पौधे पे फूल ना आए तब आप ये काम करिए, क्योंकि इस समय ये फ्लावरिंग का सीजन है और इस समय ढेरों फूल आते हैं। तो ये काम अभी आप मत करना अगर आपके mogra के पौधे पर फूल आ रहे हैं। तो जिस भी ब्रांच पे आपके पौधे पे फूल नहीं आ रहे हैं तो आपको करना क्या है, ये जो आपकी ब्रांच है जिसमें आपका फूल नहीं आ रहा है, आपको ये ऊपर से यहाँ से कट कर देनी है। जैसे कि आप इसको कट कर देंगे तो साइड में से आपके फूल निकलने शुरू हो जाएंगे, नई नई ब्रांचें आनी शुरू हो जाएंगी। तो ये काम आप जब भी करिए जब आपके mogra के पौधे पे फूल ना आ रहे हों। तो आपको सभी ब्रांचों को इसी तरीके से कट कर देना है। जैसे कि इस पर अगर हमारा फूल नहीं आता तो हम इसको यहाँ से ऊपर से कट कर देते हैं। इसको कट करने के बाद होता है कि हमारी जो यहाँ पर ये साइड ब्रांच है ये निकलनी शुरू हो जाती है। जैसे कि आप देख सकते हैं हमने यहाँ से इसको कट करा तो हमारी एक नई साइड ब्रांच निकलनी शुरू हो गई थी। तो दोस्तों ये सभी काम आप फरवरी या फिर मार्च के महीने में कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पौधे पे फूल अभी नहीं आ रहे हैं तो आप इसकी थोड़ी सी हल्की हल्की कटिंग कर लीजिए। कटिंग कंप्लीट हो जाने के बाद अब आपको क्या करना है, अब आपको इसमें देनी होती है खाद। अब दोस्तों मैं आपको वो खाद बताता हूँ जिसको डालने के बाद आपके पौधों की जो ग्रोथ है बहुत ही अच्छी हो जाएगी और इसके साथ ही इसमें फूल भी आना शुरू हो जाएंगे। तो किसी भी पौधे में खाद देने के लिए सबसे पहले हमें इसकी मिट्टी को हटाना होता है ऊपर से। याद रखें आपको इतनी इतनी मिट्टी ही हटानी है और जैसे कि इसकी हल्की हल्की जड़ें दिखनी शुरू हो जाए आप मिट्टी फिर नहीं हटाइए। और इसके बाद आप इसको थोड़ी देर के लिए धूप दिखाने के लिए छोड़ दीजिए, लगभग एक घंटे के लिए, और इसके बाद हमें इसमें खाद डालनी होती है। तो चलिए अब मैं आपको इसकी मिट्टी हटाने के बाद इसमें सभी खाद डाल के दिखा देता हूँ। अब सबसे पहले हम इसकी मिट्टी हटाएंगे। मिट्टी हटाने के लिए गमले की आप इस तरीके से सतह से मिट्टी को हटा लीजिए। यहाँ से इस तरीके से हल्का हल्के से खुदाई करके, मतलब गुड़ाई जैसे करते हैं आप उसी तरीके से आपको गुड़ाई करनी है। और गुड़ाई करने के बाद आप इस तरीके से इसकी मिट्टी को हटा लीजिए। यहाँ पर हम मिट्टी को हटा लेते हैं, ये देखिए इस तरीके से। अब यहाँ पर दोस्तों हमने सभी मिट्टी को हटा दिया है और मिट्टी को हटाने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे गोबर की खाद। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी छोटी थोड़ी सी यहाँ पर छोटी छोटी रूट भी दिखनी शुरू हो जाती हैं। जब यहाँ पर इसकी रूट दिखनी शुरू हो जाए तो आप इसकी खुदाई करना बंद कर दीजिए, आपको सिर्फ इतनी ही मिट्टी हटानी है। इसके बाद सबसे पहले हम इसे में ऐड करने वाले हैं एक मुट्ठी गोबर की खाद। तो यहाँ पर आप इसमें एक मुट्ठी गोबर की खाद डाल देंगे तो ये काफ़ी होगी आपके पौधे के लिए। यहाँ पर हमने लगभग एक मुट्ठी गोबर की खाद डाल दी है। तो गोबर की खाद याद रखें आप बिल्कुल काली वाली डालना, जो कि एक साल पुरानी होनी चाहिए। इसके साथ ही आप इसमें बर्मी कंपोस्ट का यूज़ कर सकते हैं। बर्मी कंपोस्ट भी आसानी से आपको आपके घर के आसपास या nursery में मिल जाती है। और गोबर की खाद थोड़ी सस्ती होती है और गोबर की खाद कुछ लोगों को फ्री में भी मिल जाती है। तो आप इसमें गोबर की खाद का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अच्छी तरीके से सड़ी हुई होनी चाहिए। इसके बाद दूसरी जो चीज़ हम इसमें ऐड करने वाले हैं वो है नीम खली। तो दोस्तों नीम खली से होता क्या है, आपका जो पौधा होता है इसमें मतलब जो भी मिट्टी में हानिकारक जो मतलब पौधों को नुकसान पहुंचाते हैं ये उसको ख़त्म करता है और आपकी मिट्टी को भी अच्छा बनाता है। तो यहाँ पर हम इसमें लगभग एक चम्मच ही नीम की खली ऐड करने वाले हैं। नीम की खली हमें ज़्यादा इसमें ऐड नहीं करनी है। तो यहाँ पर हमने इसमें एक चम्मच से भी थोड़ी कम डाली है। इसके बाद दोस्तों अगली चीज़ जो हम इसमें ऐड करने वाले हैं वो है बोन मील। तो दोस्तों बोन मील मतलब आपके जो फ्लावर है, जो मतलब आपके पौधे में फूल हैं, उसकी संख्या को काफ़ी मात्रा में बढ़ा देता है। तो बोन मील हम इसमें ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे, हम इसमें एक चम्मच ही बोन मील ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हम हम इसमें एक चम्मच बोन मील हम इसमें लगभग डाल दिए। तो दोस्तों बोन मील आपको ज़्यादा नहीं डालनी है, आप इसको लगभग तीन चार महीने में एक बार डाल दीजिए तो ये काफ़ी होती है। तो बोन मील होता क्या है, बोन मील होता है हड्डियों का चूरा। तो दोस्तों इससे आपके जो पौधे में मतलब इसकी ग्रोथ है काफ़ी अच्छी हो जाती है, क्योंकि बोन मील कैल्शियम का अच्छा स्रोत होता है और बोन मील में काफ़ी मात्रा में कैल्शियम होता है। तो इसीलिए मैंने बोन मील का इस्तेमाल किया है। और ये खाद भी बहुत ही सस्ती मिलती है, आपको किसी भी एग्रीकल्चर शॉप पर आसानी से ये मिल जाती है। तो बाद दोस्तों हम जो अगली खाद ऐड करने वाले हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है किसी भी पौधे के लिए, इसको बोलते हैं जाइम। तो दोस्तों जाइम आपके जो फल या फूल के जो पौधे होते हैं उनके साइज़ को बढ़ाता है और जो आपके अगर पौधे में ये फूल नहीं आ रहे हैं तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। पंद्रह दिन में एक बार या फिर एक महीने में भी आप कर सकते हैं। और काफ़ी सस्ती ये खाद मिलती है हमें किसी भी एग्रीकल्चर शॉप पे। अगर आप लेने इसको जाते हैं चालीस पचास रुपये किलो में आपको मिल जाती है, जो कि आपके कई साल मतलब एक डेढ़ साल आराम से चल जाएगी अगर आपके पास कम पौधे हैं। तो इसको भी ज़्यादा हमें ऐड नहीं करना है, सिर्फ इसमें इसको हम एक चम्मच ही ऐड करेंगे। और इसके बाद आप पंद्रह बीस दिन के बाद आप इसका रिजल्ट देखिए, आपके जो पौधे हैं उसमें फूल आना शुरू हो जाएंगे। तो यहाँ पर हमने सभी खाद को ऐड कर दिया है और खाद को ऐड करने के बाद हमने जो मिट्टी निकाली थी उस मिट्टी को हम इसमें दोबारा से ऊपर हल्के तरीके से भर देंगे। यहाँ पर हम मिट्टी को दोबारा से ऊपर भर लेते हैं। अब हमने यहाँ पर मिट्टी को भर दिया है। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। और दोस्तों पानी हम इसीलिए डालते हैं क्योंकि आप कोई भी खाद डालें तो आप इसमें पानी का इस्तेमाल ज़रूर करें खाद डालने के बाद। और दोस्तों पानी डालने के बाद बस आपका काम हो चुका है। अब दोस्तों कुछ ही दिनों के बाद आपको इन सभी खाद को डालने के बाद इसका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। आपके पौधे पे नई नई पत्तियां आनी शुरू हो जाएंगी। इसके साथ ही अगर आपके पौधे पे फूल नहीं आ रहे हैं तो इन खाद को डालने के बाद आपके ढेर सारे फूल भी खिलने शुरू हो जाएंगे। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने मोगरे के पौधे में ढेर सारे फूल ले सकते हैं और यही तरीका मैंने भी अपनाया था, जिसके बाद मेरे पौधे पे इतने सारे फूल आने शुरू हो गए हैं। तो दोस्तों नब्बे प्रतिशत लोगों को इस बारे में नहीं पता होता है मोगरा के पौधे पे ढेर सारे फूल किस तरीके से लिए जाते हैं। तो इसी तरीके से आप भी छोटे से गमले में ढेर सारे फूल प्राप्त कर सकते हैं। तो आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी आप नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाले दिनों में मैं आपके लिए इसी तरीके की नए नए टॉपिक की वीडियो लेकर आता रहूँ और आपको गार्डनिंग की टिप्स देता रहूँ। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आपको ऐसे ही अच्छे अच्छे टिप्स और ट्रिक मिलते रहें। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।